भारत के सवासो करो नागरिक, नया संकल्प, नई उमंग, नया जोश, नए सपने लेकर नव वर्ष का स्वागत करेंगे दिवाली के तुन्त बात हमारा देश आईतिहासिक सुद्धी यगन का गवा बना है सवासो करोर देश वाच्चियों के धैरिय और संकल्प सक्ति से ये जो सुद्धी यगन चला आने वाले अनेक वर्षों तक यह देश की दिशा निर्धारित करने में अहम भूमिका निभाएगा इस्वर्दत्य मानो स्वभाव अच्चाईयों से भरा रहता है लेकिन समय के साथ आई विक्रूतियां बुराईयों के जिंजाल में वो घूटन महसुस करने रहता है भीतर के अच्चाईयों के खारण विक्रूतियां और बुराईयों की घूटन से भार निकलने के लिए वो चटपटाता रहता है हमारे राष्ट जीवन और समाज जीवन में बश्टाचार, काला धन, जाली नौटों के जालने इमानदार को भी घूटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया था उसका मन स्विकार नहीं करता था, लेकिन उसे परिस्टित्यों को सहना पड़ता था, मजबूरन स्विकार करना पड़ता था दिवाली के बाद की घटनाओं से ये सिद्ध हो चुका है कि करोडों देशवासी ऐसी घूटन से मुक्ति के अवसर की तलास कर रहे थे हमारे देशवासियों के अंतर उर्जा को हमने कई बार अरुभव किया है चाहे सन बासट की लड़ाई हो, पैसट की लड़ाई हो, इकत्तर की लड़ाई हो, करगिल का युद्ध हो, भारत के कोटी कोटी नागरीकों की संगठी सक्तियों और अप्रतीन देशभक्ति के हमने दर्शन किये हैं, कभी ना कभी बुद्धी जिवी वर्ग इस बात की चर्चा जुरूर करेगा कि बाहिये शक्तियों के सामने तो देश वाच्छों का संकल्प सहज बात है, लेकिन जब देश के कोटी कोटी नागरीक अपने ही भीतर घर कर गई बिमारियों के खिलाब, बुराईयों के खिलाब, विकृतियों के खिलाब, लड़ाई लड़ने के लिए मैदान में उतरते हैं, तो वो घटना हर किसी को नए सिरे से सोचने के लिए प्रेरित करती है दिवाली के बाद लगातार देशवासी, दड़ संकर्प के साथ, अप्रतीन धैरिय के साथ, त्याग की पराकास्टा करते हुए, कस्ट जेलते हुए, बुराईयों को पराजित करने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। जब हम कहते हैं कि कुछ बात है कि हस्ती मिट्ती नहीं हमारी है। इस बात को देश वासियों ने जी करके दिखाया है। कभी लगता था, सामाजिक जीवन की बुराईयां, विकृतियां, जाने अंजाने में, इच्छा अनिच्छा से, हमारी जिन्दिकी का हिस्सा बग गए है। लेकिन आठ नवंबर के बाद की घटनाएं हमें पुनर्विचार करने के लिए मजबूर करती हैं। सवासो करोड देश वास्यों ने तकलीफें जेल कर, कश्ट उठा कर, ये सिद्ध कर दिया है। कि हर हिंदुस्तानी के लिए सच्चाई और अच्छाई कितनी एहमियत रखती है। काल के कपाल पर ये अंकित हो चुका है, कि जन्शक्ति का सामर्थ क्या होता है। उत्तम अनुसाचन किसे कहते हैं। अप प्रचार की आंधी में सत्य को पहचानने की विवेक बुद्धी किसे कहते हैं। सामर्थवान, बेव्याप, बेइमान के सामने इमामदारी का संकल्प कैसे विजय पाता है। गरिबी से बहार निकलने को आतूर जिंदगी, भव्य भारत के निर्मान के लिए क्या कुछ नहीं कर सकती। देश वासियों ने जो कष्ट जेला है, वो भारत के उजवल भविश के लिए नागरिकों के त्याग की मिसाल है। सवा सो करोड देश वासियों ने संकल्प बर्द होकर अपने पुर्शार्थ से, अपने परिश्रम से, अपने पसीने से उजवल भविश की आधार शिला रखी है। आम तोर पर जब अच्छाई के लिए अंदोलन होते हैं, तो सरकार और जनता आमने सामने होती है। ये इतिहास की ऐसी मिथाल है, जिसमें सच्चाई और अच्छाई के लिए सरकार और जनता दोनों मिलकर कंदे से कंधा मिलाकर लड़ाई लड़ रहे हैं। मेरे प्यारे देश वाचियों, मैं जानता हूँ कि बीतोई दिनों आपको अपना ही पैसा निकालने के लिए गंटों लाइन में लगना पड़ा। परेशानी उठानी पड़ी, इस दोरान मुझे सैंकड़ों हजारों चिठियां भी मिली ने, हर किसी ने अपने विचान रखे हैं, संकल्ब भी दोराया है, साथी साथ अपना दर्द भी मुझसे साजा किया है। इन सब में एक बात मैंने हमेशा अनुभव की, आपने मुझे अपना मानकर के बाते कहीं हैं। प्रस्टाचार, काला धन, जाली नोट के खिलाब लड़ाई में आप एक कदम भी पीछे नहीं रहना चाहते हैं। आपका ये प्यार आशिरवात की तरह है। अप्रयास ये हैं कि नवबर्ष में हो सके उतना जल्दी बैंकों को सामान्य स्थिति की तरफ ले जाया जाये। सरकार में इस विशे से जुड़े सभी जिम्मेदार व्यक्तियों से कहा गया है कि बैंकिंग व्यवस्था को सामान्य करने पर ध्यान केंद्रित किया जाये। विशेश कर ग्रामिल इलाकों में दूर दराज वाले इलाकों में प्रोयक्टिव हो करके हर छोटी से छोटी कमी को दूर किया जाये ताकि ग्राओं के नागरिकों की किसानों की कर्षिनाई या खत्मा हो। पहरे भाईयों और भेनों हिंदुस्तान ने जो करके दिखाया है ऐसा विश्व में तुलना करने के लिए कोई उधार नहीं है। बीते कुछ वर्षों में एक हजार और पांसो के नोट सामान्य प्रचलन में कम और पैरलल एकोनोमी में ज्यादा चल रहे थे। हमारी समकष जो अर्थवववस्ता वाले देशों में भी इतना कैस नहीं होता जितना हमारे यहाँ पहाड के पहाड हो गए है। हमारी अर्थवववस्ता में बेतहासा बड़े विये नोट मेंगाई बढ़ा रहे थे, काला बाजारी बढ़ा रहे थे, देश के गरीब से उसका अधिकार चिन रहे थे। अर्थववस्ता में कैश का अभाव, नगत का अभाव तकलिप दे हैं। तो हम यह भी न भुले कैश का प्रभाव, नगत का प्रभाव और अधिक तकलिप दे होता है। हमारा यह प्रयास है कि इसका संतुलन बना रहे है। एक बात में सभी अर्थवस्तियों की सहमती है कि कैश अत्वा नगत अगर अर्थववस्ता से बाहर होते हैं, तो विपत्ति हैं वही कैश या नकत अगर अर्थववस्ता की मुख्य धारा में हो तो विकास का साधन बनता है। इन दिनों करोणों देश वासियों ने जिस धैरियों, अनुशासम और संकल्प शक्ति के दर्शन कराए हैं। अगर आज लाल बादुर शास्त्री होते हैं, जैप्रकास नारायन होते हैं, राम मनोहर लोहिया होते हैं, कामराज्जी होते हैं, तो अवश्य देश वासियों को भरपूर आशिवाद देते हैं। किसी भी देश के लिए ये एक सुब संकेत है, कि उसके नागरीक कानून और नियमों का पानन करते हुए, गरीबों की सेवा में, सरकार की सहायता के लिए, मुख्य धारा में वापिस आना चाहते हैं। इन दिनों इतने अच्छे अच्छे उदाहर सामने आये हैं, जिसका वरणन करने में हप्तों बित जाएं। नकद में कारोबार करने पर मजबूर अनेक नागरीकों ने कानून नियम का पानन करते हुए, मुख्य धारा में आने की इच्छा प्रकट की हैं। यह अप्रत्याशीत है और सरकार इसका स्वागत करती हैं। मेरे प्यारे देश्वास्यों, हम कब तक सच्चाईयों से मुह मोडते रहेंगे। मैं आपके सामने एक जानकारी साजा करना चाहता हूँ। और इसे सुनने के बाद या तो आप हस पड़ेंगे या फिर आपका गुसा फुट पड़ेगा। आपको जानकर के हैरानी होगी, सरकार के पास दर्ज की कई जानकारी के हिसाब से देश में सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ, 24 लाख लोग ये स्विकारते हैं कि उनकी आए 10 लाख रुपिय सालाना से जादा है। क्या किसी देशवासी के गले ये बात उतरेगी? आप भी अपने आसपास बड़ी-बड़ी कोठियां, बड़ी-बड़ी गाडियां देखते ही होंगे? देश के बड़े-बड़े शहरों को ही देखें, तो किसी एक शहर में आपको सालाना 10 लाख से अधिक आए वाले लाखों लोग मिल जाएंगे? क्या आपको नहीं लगता है कि देश की भलाई के लिए इमामदारी के आंदोलन को और अधिक ताकत देने के ज़रूत है? ब्रश्टाचार काले धन के खिलाप इस लड़ाई की सभलता के कारण ये चर्चा बहुत स्वाबावक है कि अब बे इमानों का क्या होगा? बे इमानों पर क्या बीते की? बे इमानों को क्या सजा होगी? भाईयों और बहनों कानून का काम करेगा, पूरी कठोड़ता से करेगा, लेकिन सरकार के लिए इस बात की भी प्राथिक्ता है कि इमानदारों को मदद कैसे मिले? इमानदारों को सुरक्षा कैसे मिले? इमानदारी की जिंद्गी बिताने वालों की कठिनाई कैसे कम हो? इमानदारी अधीक प्रतिष्ठित कैसे हो? ये सरकार सज्जनों की मित्र हैं और दुर्जनों को सज्जनता के रास्ते पर लोटाने के लिए उपयुक्त वातावन को तैयार करने के पक्ष में हैं. वैसे ये भी एक कड़वा सत्य है कि लोगों को सरकार की व्यवस्थाओं, कुछ सरकारी अपसरों और लाल फितासाई से जुड़े कटू अनुभव होते रहते हैं. इस कटू सत्य को नकारा नहीं जा सकता. इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि नागरीकों से ज़्यादा जिम्मेवारी अपसरों की हैं, सरकार में बैटे छोटे बड़े व्यक्ति की हैं, और इसलिए चाहे केंदर सरकार हो, राज्य सरकार हो, या फिर स्थानिय निकाई. सबका दाइत्व है कि सामान्य से सामान्य व्यक्ति के अधिकार की रक्षा हो, इमान दारों की मदद हो, और बे इमान अलग थलग हो. दोस्तों, पूरी दुनिया में एक सर्व सामान्य तत्य है कि आतंगबाद, नकसलबाद, जाली नौटों का कारोबार, ड्रग के दंदे से जुड़े लोग, मानव तसकरी से जुड़े लोग, हत्यारों के कारोबार में लगे लोग, ये सब लोग काले धन पर ही निर्भर रहते हैं. ये समाज और सरकारों के लिए नासूर बन गया है. इस एक निर्णय ने, इन सब पर गहरी चोट पहुँचाई हैं. आज, काफी सिंख्या में, नवजवाम, हिंसा का रास्ता छोड़, मुख्य धारा में लोट रहे हैं. अगर हम जागरुक रहें, तो अपने बच्चों को हिंसा और अत्याचार के उन रास्तों पर वापस लोटे से बचा पाएंगे. इस अभ्यान की सभलता इस बात में भी है कि अर्थ विवस्ता की मुख्य धारा से बाहर जो दन था, वो बैंकों के माध्यम से अर्थ विवस्ता की मुख्य धारा में वापिस आ गया है. पिछले कुछ दिनों की घटनाओं से ये सिद्ध हो चुका है कि चालाकीक के रास्ते खोजने वारे बैंमान लोगों के लिए आगे के रास्ते बंद हो चुके हैं. टेक्नलोजी ने इसमें बहुत बड़ी सेवा किये हैं. आदतन बैमान लोगों को भी अब टेक्नलोजी की ताकत के कारण काले कारोबार से निकल कर कानून नियम का पारण करते हुए मुख्य धारा में आना ही होगा. साथियों, बैंक कर्मचारियों ने इस दोरां दिन राप एक किये हैं. हजारों महला बैंक कर्मचारी भी देर रात तक रुक कर इस अभ्यान में सामिल रही हैं. पोस्त ओफिस में काम करने वाले लोग, बैंक मित्र सभी ने सराहनी ये काम किया है. हाँ, आपके इस बगिरत प्रयास के बीश, कुछ बैंकों में, कुछ लोगों के गंभीर अपराद भी सामने आये हैं. कहीं कहीं सरकारी कर्मिचारियों ने भी गंभीर अपराद किये हैं. और आदतन फाइदा उठाने का निरलज प्रयास भी हुआ है. इन्हें बक्सान नहीं जाएगा. भाईय बेनों, देश के बैंकिंग सिस्टम के लिए एक स्वर्णिम अवसर है. इस अइतिहासिक अवसर पर मैं देश के सभी बैंकों से आगरह पुरवक एक बात कहना चाहता हूँ. इतिहास गवा है कि हिंदुस्तान की बैंकों के पास एक साथ इतनी बड़ी मात्रा में, इतने कम समय में, धन का भंडार पहले कभी नहीं आया था. बैंकों की स्वतनत्ता का आदर करते हुए मेरा आगरह है कि बैंक अपनी परमपरागत प्रास्मिकताओं से बाहर निकल कर, अब देश के गरीब, निम्न मध्यमवर्ग और मध्यमवर्ग को केंदर में रख कर, अपने कारे का आयोजन करें। आज पूरा हिंदुस्तान जब पंडित दिंदाल उपाइधाय की जन्मस्ताब्दी वर्ष को गरीब कल्यान वर्ष के रुप में मना रहा है, तब बैंक भी लोग हित के गरीब कल्यान के इस अफसर को हाथ से न जाने दे। हो सके उतना जल्दी लोग हित में उचीत निर्णे करें और उचीत कदम उठाएं। जब निश्चित लक्ष के साथ नीती बनती हैं, योजनाय बनती हैं, तो लाभार्थी का शसरक्ति करन तो होता ही हैं, साथ साथ इसके तातकाली और दूरगामी फल भी अवश्य मिलते हैं। पाई पाई पर बारिक नजर रहती हैं, और इससे अच्छे परणामों की संभावना भी पक्की होती हैं। गाउं, गरीब, किसान, दलीत, पीडीत, शोशित, वंचित और हमारी महलाएं। जितनी सशक्त होगी, आर्थिक रुप से अपने पैरों पर खड़ी होगी, देश उतना ही मजबुद बनेगा, और विकास भी उतना ही तेज होगा। सबका साथ, सबका विकास, इस धेव भाक्य को चरितार्थ करने के लिए, नववर्ष की पुर्व संध्या पर, देश के सवा सो करोड नागरिकों के लिए, सरकार कुछ नई योजनाय ला रही हैं। दोस्तों, स्वतंत्र ताके इतने साल बाद भी देश में लाखों गरीबों के पास अपना घर नहीं है। जब अर्थ विवस्ता में काला धन बढ़ा, तो मद्यमबर्ग की पहुंच से घर भी खरीदना दूर हो गया था। गरीब, निम्न मद्यमबर्ग और मद्यमबर्ग के लोग गर खरीच सकें। इसके लिए सरकार ने कुछ बड़े फैसले लिए हैं। अब प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट शहरों में इस वर्ग को नए घर देने के लिए दो नई स्कीमे बनाई गई हैं। इसके तहट 2017 में गर बनाने के लिए 9 लाख रुपिय तक के कर्च पर ब्याज में 4 प्रतिशत की छूट और 12 लाख रुपिय तक के कर्च पर ब्याज में 3 प्रतिशत की छूट दी जाएगी। सरकार ने प्रधानमत्री आवास योजना के तहट गाउं में बनने वाले घरों की संख्या को बढ़ा दिया है। यानि जितने घर पहले बनने वाले थे उससे 33 प्रतिशत ज्यादा घर बनाए जाएगे। गाउं के निम्न मद्यमबर्ग और मद्यमबर्ग के लोगों की जरूरतों को ध्यान में रखते हमें एक नई योजना शुरू करने जा रहे हैं। 2017 में गाउं में रहने वाले जो लोग अपने घर का निर्मान करना चाहते हैं या पुराने घर में कोई विस्तार करना चाहते हैं। एक दो कमरे और बनाना चाहते हैं, उपर एकाद नई मंजिल बनाना चाहते हैं, उन्हें दो लाख रुपिये तक के रण में तीन प्रतिश्य दिव्याज की छूट दी जाएगी। दोस्तों, बीते दिनों चारों तरफ ऐसा वातावन बना दिया गया था, कि देश की कृष्शी बरबाद हो गई है, ऐसा वातावन बने आने वालों को मेरे देश के किसानों ने करारा जबाद दिया है। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष रवी की वुवाई में 6 प्रतिशत ज्यादा वृद्धी हुई है। फर्टिलाइजर भी 9 प्रतिशत ज्यादा उठाया गया है। सरकार ने इस बाता लगाता ध्यान रखा कि किसानों को बीच की दिक्रत ना हो, खाद की किल्दत ना हो, कर्ज लेने में परिशानी ना आये। अब किसान भाईयों के हित में कुछ और अहम निरने भी लिये गए हैं। District, Cooperative, Central Bank और Primary Society से, जिन किसानों ने खरीफ और रभी की वुवाई के लिए कर्ज लिया था, उस कर्ज के साथ दिन का व्यास सरकार वहन करेगी और किसानों के खातों में ट्रांस्पर करेगी। Cooperative Bank और Society से किसानों को और ज़्यादा कर्ज मिल सके, इसके लिए उपाय किये गए हैं। नाबाड ने पिछले महीने 21,000 करोड रुपिय की विवस्ता की थी, अब सरकार इसे लगभग दो गुना करते हुए इसमें 20,000 करोड रुपिय और जोड रही हैं। इस रकम को नाबाड, Cooperative Bank और Society को कम ब्याज पर देगा और इससे नाबाड को जो आर्थिक नुक्सान होगा, उससे भी सरकार वहन करेगी। सरकार ने ये भी तय किया है कि अगले तीन महिने में तीन करोड किसान क्रेडिट कार्डों को रुपे कार्ड में बदला जाएगा। किसान क्रेडिट कार्ड में एक कमी यह थी कि पैसे निकालने के लिए बैंक जाना पड़ता था। अब जब किसान क्रेडिट कार्ड को रुपे कार्ड में बदल दिया जाएगा, तो किसान कहीं पर भी अपने कार्ड से खरीद विक्री कर पाएगा। भाईयों और भेनों, जिस प्रकार देश की अर्थ विवस्ता में क्रिशी का महत्व है, उसी प्रकार विकास और रोजगार के लिए लगू और मद्यमुद्योग जिसे MSME भी कहते हैं, इसका भी महत्वपुन योगदान है, इस बात को ध्यान में रखते हुए, सरकार ने इस खेत्र के लिए कुछ निरने लिए हैं, जो रोजगार बढ़ाने में सहायक होगे हैं। सरकार ने ताय किया है कि छोटे कारोबारियों के लिए क्रेडिट गारंटी एक करोड रुपिय से बढ़ा कर दो करोड रुपिया करेगी। भारत सरकार एक ट्रस्ट के माध्यम से बैंकों को ये गारंटी देती हैं कि आप छोटे व्यापारियों को लोन दीजिए, गारंटी हम लेते हैं। अब तक यह नियम था कि एक करोड रुपिय तक के लोन को कवर किया जाता था। अब दो करोड रुपिय तक का लोन क्रेडिट गारंटी से कवर होगा। NBFC यानि की Non-Banking Financial Company से दिया गया लोन भी किसमे कवर होगा। सरकार के इस फैसले से छोटे दुकानदार, छोटे उद्योगों को जादा कर्ज मिलेगा। गारंटी का खर्च केंद्र सरकार द्वारा वहन करने के कारण इन पर ब्याज दर भी कम होगी। सरकार ने बैंकों को ये भी कहा है कि छोटे उद्योगों के लिए Cash Credit Limit को 20 प्रतिशत से बढ़ा कर 25 प्रतिशत करें। इसके अलावा डिजीटल माध्यम से हुए ट्रांजेक्शन पर वर्किंग केपिटल लोंग 20 प्रतिशत से बढ़ा कर 30 प्रतिशत तक करने को कहा गया है। नवंबर में इस सेक्टर से जुड़े बहुत से लोगों ने Cash Deposit किया है। बैंकों को कहा गया है कि वर्किंग केपिटल तै करते वक्त इस बात का भी संग्ञान लिया जा है। कुछ दिन पहले ही सरकार ने छोटे कारोबारियों को टैक्स में बहुत बड़ी राहत देने का भी निश्चे किया था। जो कारोबारी साल में दो करोर रुपिय तक का व्यापार करते हैं। उनके टैक्स की गंदा आठ प्रतिशत आय को मान कर की जाती थी। अब ऐसे व्यापारी के डिजिटल लेंदेन पर टैक्स की गंदा छे प्रतिशत आय मान कर के की जाएगी। इस तरह उनका टैक्स काफी कम हो जाएगा। दोस्तों मुद्रा योजना की सभलता निश्चित तोर पर बहुत ही उत्सारवर्दक रही है। पिछले साल करीब करीब साधे तीन करोड लोगों ने इसका फायदा उठाया है। दलीत, आदिवासी, पीछडों एवं महलाओं को प्रात्विक्ता देते हुए सरकार का इसे अब डबल करने का इरादा है। मैं बाताओ बहनों से भी एक बात करना चाहता है। गर्बवती महलाओं के लिए भी एक देश व्यापी योजना की सरुवात की जा रही है। अब देश के सभी 650 से ज़्यादा जीलों में सरकार गर्बवती महलाओं को अस्पताल में पंजी करन और डिलिवरी, टीका करन और पॉस्टिक आहार के लिए 6,000 रुपिय की आर्थिक मदद करेगी। ये राशी गर्बवती महलाओं के अकाउंट में टांसफर की जाएगी। सीधी उनके खाते में जमा कर दी जाएगी। देश में माता मृत्य उदर को कम करने में इस योजना से बड़ी सहायता मिलेगी। वर्तमान में ये योजना सिरफ 4,000 रुपियों की आर्थिक मदद और पाइलोट प्रोजेक्ट की रुपिये सिरफ 53 जीलों में चलाई जा रही है। भारत में सीनियर सिटीजन्स वरिष्ट नागरीकों की संख्षा भी बहुत है। सरकार ने सीनियर सिटीजन्स का भी विशेश ध्यान रखा है। सरकार वरिष्ट नागरीकों के लिए भी एक स्कीम शुरू करने जा रही है। बैंक में जादा पैसा आने पर अक्सर बैंक डिपोजिट पर इंट्रेस रेट घटा देते हैं। वरिष्ट नागरीकों के पर इसका प्रभाव ना हो। इसलिए साड़े साथ लाख रुपिय तक की राशी पर दस साल तक के लिए सालाना आठ प्रतिक्षत का इंट्रेस रेट ब्याद दर सुरक्षित किया जाएगा। ब्याद की ये राशी वरिष्ट नागरीक हर महिने प्राप्त कर सकते हैं। ब्रस्टाचा काला धन की जब भी चर्चा होती है तो राजनेता, राजनितिक दल, चुनाव का खर्च ये सारी बाते चर्चा के केंदर में रहती हैं। अब वक्त आ चुका है कि सभी राजनिता और सभी राजनितिक दल, देश के इमानदार नागरीकों की भावनाओं का आदर करें। जनता के आक्रोष को समझें। ये बात सही है कि राजनितिक दलों ने समय समय पर व्यवस्ता में सुधार के लिए सार्थक प्रयास भी किये। सभी दलों ने मिल करके स्वेच्छा से अपने उपर बंधनों को स्विकार किया है। आज आवशकता है कि सभी राजनिता और सभी राजनितिक दल, holier than thou, इससे अलग हट करके, मिल बैट करके, पारदर सिता को प्रात्विक्ता देते विए ब्रश्टाचार और काले धन से राजनितिक दलों को मुक्त कराने के दिशा में सही कदम उठाएं। हमारे देश में सामान नागरिक से लेकर के राष्टपती जी तक सभी ने लोकसभा, विधानसभा का चुनाव साथ-साथ कराए जाने के बारे में कभी न कभी कहा है। आए दिन चल रहे चुनावी चक्र, उससे उत्पन आर्थिक बोच तता प्रसासन व्यवस्था पर बने बोच से मुक्ती पाने की बांप का समर्फन किया है। अब समय आ गया है कि इस पर बहस हो, सार्थक बहस हो और रास्ता खो जाए हमारे देश में हर सकारात्मक परिवर्तन के लिए हमेशा स्थाम रहा है। अब डिजिटल लेंदेन, ओनलाइन पेमेंट या इपेमेंट को लेकर के समाज में काफी सकारात्मक परिवर्तन देखा जा रहा है। ज्यादा से ज्यादा लोग इस से जूट रहे हैं। कल ही सरकार ने बाबा सायब भीम राव अम्बेड करके नाम पर डिजिटल ट्रांजेक्शन के लिए पूरी तरह एक स्वदे से प्लेटफॉर्म भीम लॉंच किया है। भीम यानि भारत इंटरफेस फर मनी। मैं देश के विवाओं से व्यापारी वर से किसानों से आग्र करता हूँ कि भीम से जादा से जादा जूडे। साथियों दिवाली के बाद जो घटना कर रहा निर्णय हुए नीतिया बरी इनका मुल्यांकन अर्थ सास्त्री तो करेंगे ही। लेकिन अच्छा होगा कि देश के समाज सास्त्री इतियां सिवीजबी इस पूरे घटना करम निर्णय और नीतियों का मुल्यांकन करें। एक राष्ठ के रुप में भारत का गाउं, गरीब, किसान, युवा, पड़े लिखे, अनपड, पुरूश, बहिरा, सब ने अव प्रतीम धैरिया और लोग शक्ति का दर्शन कराया है। कुछ समय के बाद, 2017 का नया वर्ष प्रारम होगा। का अंदोलन आरंब हुआ था। इन दिनों हमने देखा कि सो वर्ष के बाद भी हमारे देश में सच्चाई और अच्चाई के प्रती सकारात्मग संसकार का मुल्य है। आज महात्मा गांधी नहीं है। परंतु उनका यह मार्ग जो हमें सत्यका आग्रह करने के लिए प्रेरीत करता है। वह सरवाधिक उपयुकता है। चंपारान सत्याग्रह की सताब्दी के अवसर पर हम फिर एक बार महात्मा गांधी का पुन्डश मनन करते हुए सत्यके आग्रह ही बनेंगे। तो सच्चाई और अच्चाई की पट्री पर आगे बढ़ने में कोई कठिनाई नहीं आएगे। ब्रश्टाचार और काले धन के खिलाब इस लडाई को हमें रुकने नहीं देना है। सत्यका आग्रह संपूर्ण सभलता की गारंटी है। सवा सो करोड का देश हो, 65 प्रतिशत जनसंख्या, 35 साल से कम उम्र के नवजवानों की हो, साधन भी हो, संसाधन भी हो, और सामर्थ में कोई कभी ना हो, ऐसे हिंदुस्तान के लिए कोई कारण नहीं है कि हमारा देश अब पीछे रह जाए। नववर्ष्टी नई किरण, नई सभलताओं का संकल को लेकर के आ रही है। आईए, हम सम मिलकर चल पड़े, बाधाओं को पार करते चले, एक नए उजवल भविश का निर्मार करे। बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद।